तो आज इस video में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे घर पे बैठे बैठे आप ट्रेन हो सकते हैं टू बिकम अ model. एक ऐसा सवाल है जो रेगुलरली मेरे से इंस्टाग्राम पे दोस्त लोग पूछते रहते हैं कि सर हम मॉडलिंग करियर को सीरियसली लेना चाहते हैं, लेकिन आगे स्टेप लेने से पहले, अपना पोर्टफोलियो बनाने से पहले कैसे घर पे बैठे बैठे हम ट्रेनिंग ले सकते हैं। तो चार ऐसी इंपॉर्टेंट टिप्स आपको आज मैं बताने वाला हूं जो आपको बहुत ज्यादा हेल्प करने वाली है, तो वीडियो एंड तक जरूर देखना। हाय दोस्तों, वेलकम बैक। मैं हूं Praveen Bhat. I am a celebrity fashion and advertising photographer based out of Delhi. और मॉडलिंग को लेके ये एक रेगुलर सवाल जो मेरे से पूछा जाता है कि घर पे बैठे बैठे मॉडलिंग के लिए तैयारी कैसे करें। इसके लिए सबसे पहली और इंपॉर्टेंट चीज जो आपने करनी है वो है कि आपको कंफर्टेबल होना है अपने शीशे के साथ। जी हाँ, अगर आप मॉडलिंग में अपना करियर आगे बढ़ाना चाहते हैं, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि you need to be confident. और कॉन्फिडेंस लेवल अगर अपना अपना बढ़ाना है, इसके लिए जितना ज़्यादा से ज़्यादा अपने घर पे अपने आईने के सामने आप जितनी प्रैक्टिस करेंगे, जितना मिरर के सामने खड़े होकर पोजेस करेंगे, उतना ज़्यादा आपको मदद मिलेगी अपने एंगल्स और पोजेस को समझने में। और एज अ model आप ट्रेन भी हो जाएंगे, ये जान पाएंगे कि भाई कौन सा एंगल मेरे लिए बेटर है, किस किस लेवल की आ, कहते हैं ना एक्सप्रेशंस को लेके आप एकदम ऊपर जा रहे हैं या अभी आप नीचे हैं, उस पर आप अभी आपको हार्ड वर्क करना है। तो मिरर पे प्रैक्टिस करना शुरू कर दो। मैं नहीं कहता कि 24 घंटे शीशे के सामने खड़े रहो, बट कुछ आधा पौना घंटा निकाल के पोजेस ट्राई करो, प्रैक्टिस करो। गूगल पे, इंस्टाग्राम पे बहुत सारे लड़के लड़कियां models होंगे जिनको आप फॉलो करते हो, इन्फ्लुएंसर्स है जिनको आप फॉलो करते हो, उनके पोजेस वगैरह को आप ट्राई करो और become a pro camera facing के लिए। दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट है भाई, गेट दैट कैमरा रोलिंग। मतलब कैमरा ये नहीं कह रहा प्रोफेशनल कैमरा ले लो, लेकिन घर पे कोई भी मोबाइल फोन है आपके पास, आपके भाई बहन दोस्त के पास, उसको निकाल के अपने फोटोशूट्स करना शुरू कर दो। देखो, कल को जब भी आप एक मॉडलिंग में अपना करियर स्टार्ट करने वाले होगे, सबसे पहले बेसिक रिक्वायरमेंट रहती है कि एक प्रोफेशनल पोर्टफोलियो आपने बनवाना है। और मॉडलिंग में आपको जब शूट्स के लिए बुलाया जाएगा, एड्स के लिए बुलाया जाएगा, वहाँ पे वो एक्सपेक्ट करेंगे कि भाई आपको पोजेज वगैरह बढ़िया से आने चाहिए। सो, जब आप ये अपना कैमरा बाहर निकलवा लोगे अपने दोस्तों से, घर पे पोजेस करने लग जाओगे, फोटोज दिन रात खींचोगे, मतलब कहता हूँ ना, घर पे फोटोज ले लिया, बाहर कभी घूम रहे हो, ट्रैवल पे हो, दोस्तों के साथ कॉफ़ी पे हो, आपने वो कैमरा यूज़ करना है अपने आप को और भी ज़्यादा ट्रेन करने के लिए कैमरा के आगे, ताकि आप पोजेस में कॉन्फिडेंट हो जाएं। और ये चीज़ आपको बहुत ज़्यादा मदद करेगी अपना प्रोफेशनल पोर्टफोलियो बनाने के लिए। आगे चलने से पहले मेरे जितने भी दोस्त इंस्टाग्राम पे मेरे को डीएम करते रहते हैं कि सर आपसे पोर्टफोलियो बुकिंग कैसे करा सकते हैं, ये जो स्क्रीन पे नंबर आ रहा है इस पे आप कॉल या व्हाट्सएप मैसेज ड्रॉप करके अपना पोर्टफोलियो शूट मेरे साथ बुक करा सकते हैं। और मॉडलिंग और एक्टिंग से और भी ज़्यादा रिलेटेड वीडियोस अगर आप देखना चाहते हैं तो जीएनजी मॉडलिंग एजेंसी का यूट्यूब चैनल हमने एक्टिव कर दिया है, ये लिंक है, आज ही जाके इसको ज़रूर सब्सक्राइब करना। बहुत सारे बीटीएस, बहुत सारे पोर्टफोलियो शूट्स, मेरे मॉडल शूट्स, मेरे एड शूट्स, मेरे सेलिब्रिटी क्रिकेटर्स, जो भी मैं करता हूँ वो आपको वहाँ देखने को मिलेंगे, ताकि आप और ज़्यादा से ज़्यादा मॉडलिंग और एक्टिंग के बारे में चीज़ें समझ सके। तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करना। तीसरा पॉइंट है दोस्तों, आप रेडी रहो फीडबैक लेने के लिए। देखो, जो जिस पे आपको भरोसा है, जो लोग आपके क्लोज हैं, उनके साथ बैठो, उनको अपनी फ़ोटोज़ दिखाओ, जो जो आप प्रैक्टिस कर रहे हो उनके साथ शेयर करो और उनसे फीडबैक लो। उनसे देखो, जो येस मैन होता है ना आसपास जो बोलता है अरे वाह वाह वाह, हर चीज़ में वाह वाह करते हैं, वो ऐसे लोग बहुत आपके सराउंडिंग में होते ही हैं। लेकिन एक या दो दोस्त ऐसे होते हैं जो दिल से आप के साथ वो जुड़े हुए होते हैं और जो आपकी गलत चीज़ को गलत बोलते हैं। सो ऐसे लोगों के साथ बैठ के आप फीडबैक लें, पूछें कि यार मैं कैसा कर रहा हूँ या कर रही हूँ, मेरा एंगल कैसा लग रहा है, फ़ोटोज़ कैसी लग रही है, मेरी पोजिंग अच्छी है बुरी है, फीडबैक लो। और फीडबैक लेने का मतलब ये नहीं कि आप डिसअपॉइंट हो जाए, कोई बोले अरे बेकार कर रहा है यार, तेरे से कुछ हो नहीं रहा, तेरे को अभी और टाइम लगेगा। कोई बात नहीं, इट्स अ लर्निंग प्रोसेस, आपने टाइम लगाना है, सीखना है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन फीडबैक ज़रूर लेना शुरू करें। और आखिरी पॉइंट है दोस्तों कि आपने सोशल मीडिया को यूज़ करना शुरू करना है, क्योंकि ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पे आप अपने आप को शोकेस कर सकते हैं, आप अपनी फोटोज़ वगैरह डाल के लोगों के साथ शेयर कर सकते हैं। उससे होगा क्या, यू नेवर नो, कल को किसी ब्रांड की नज़र आपकी फोटो पे पड़े या आपकी रील पे पड़े, उससे आपको चांसेस ज़्यादा हैं डिस्कवर होने के, काम मिलने में, कोलैबोरेशन मिलने में। सो, जो लोग थोड़ा शाय फील करते हैं कि यार मैं अपना अकाउंट ओपन नहीं करना चाहता, बंद रखूंगा, मेरे रिश्तेदार क्या बोलेंगे, दोस्त क्या बोलेंगे, तो मॉडलिंग लाइन आपके लिए नहीं है। You have to think about yourself. अपना पेज ओपन करो, प्रोफाइल अपना ओपन करो, चीज़ें रेगुलर वहाँ पे डालो, and this will help you to, कहते हैं ना, अपनी मॉडलिंग करियर और अपनी मॉडलिंग के जर्नी को और ज़्यादा इन्हेंस करने के लिए। वेल, आई होप आपको आज का वीडियो पसंद आया हो। कैसा लगा? अभी भी कोई सवाल है नीचे कमेंट सेक्शन में आप अपना सवाल डाल सकते हैं, कमेंट में मेंशन कर सकते हैं, मैं ज़रूर आप लोगों के लिए वीडियो लेके आऊँगा। Thank you so much for watching, bye bye.